नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें एक बार फिर से फिल्म The Kashmir Files सुर्खियों में आ गई है। कारण है कि इस फिल्म को लेकर एक ऐसी टिप्पणी कर जो है की गई जिससे काफी लोग जो है आहत नजर आ रहे हैं। ये जो टिप्पणी है, ये टिप्पणी film festival of India international film festival के एक इवेंट के दौरान की गई, जहां पर एक डायरेक्टर हैं, उन्होंने इस फिल्म को वल्गर और प्रोपागेंडा से प्रेरित बताया। जिसके बाद आपको बता दें कि फिल्म के डायरेक्टर vivek agnihotri, फिल्म में काम किए हुए एक्टर anupam kher, स्वरा भास्कर जो कि अगेंस्ट ऑब्वियसली बोल रही हैं, और संजय राउत का बयान आया है। तरह तरह की प्रतिक्रियाएं हैं जो देखने के लिए मिल रही है। क्या
बट Kashmir Files के बारे में उनको, उन शख्स को मैं कहूँगा कि भगवान उनको सद्बुद्धि दे, गणपति जी उनको सद्बुद्धि दे, थोड़ी अकल दे। अगर होलोकॉस्ट सही है तो कश्मीरी पंडितों का एक्सोडस भी सही है। आ, ये एक प्री प्लान मुझे लगता है, मैं जितना ज़्यादा जानता नहीं हूँ, ऐसा प्री प्लान लगता है कि प्लानिंग किया गया है, because उसके बाद इमीडिएटली टूल किट गैंग जो है वो आ, सक्रिय हो गया। और आ, मुझे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था आप लोग यहाँ होंगे, because मैं, but it's it's shameful for him to make a statement like this. But come from a community who have suffered Holocaust, Jews have suffered Holocaust, and he comes from that community, and for him to sort of uh, make a statement like this, he has uh, also pained those people who have, जो इस त्रासदी के शिकार हुए आ, आज से बहुत साल पहले। तो मैं यही कहूँगा कि ये हमारे गणपति जी, सिद्धि विनायक के भगवान उनकी, उनको अकल दे और सद्बुद्धि दे, ताकि वो इस तरह लोगों के, हजारों लाखों लोगों की जो ट्रेजेडी है उसको मंच पर से इस्तेमाल करके अपना एक ध्येय पूरा ना करे।
है पूरा माजरा? बता दें आपको कि जहां एक तरफ पणजी में आयोजित international film festival of India के डायरेक्टर vivek agnihotri की फिल्म The Kashmir Files को लेकर हुए विवाद, अब मशहूर सिने कलाकार और फिल्म के मुख्य एक्टर anupam kher और फिल्म डायरेक्टर vivek agnihotri अपना विरोध दर्ज करा चुके हैं। anupam kher के बाद डायरेक्टर vivek agnihotri ने है, उन्होंने भी ट्वीट किया है। anupam kher ने क्या बताया उसके बारे में भी हमने आपको बताया, हम आपको बताएंगे। बता दें कि vivek agnihotri ने लिखा कि गुड मॉर्निंग, सच सबसे खतरनाक चीज है, ये लोगों को झूठा बना सकता है, क्रिएटिव कॉन्शियसनेस। हालांकि vivek agnihotri के ट्वीट से ज्यादा कुछ नहीं लिखा, लेकिन उन्होंने अपने इस रिएक्शन से IFFI यानी international film festival of India के जूरी हेड नदाव जो है लपीट के बयान पर तगड़ा तंज कसा। वहीं आपको बता दें कि सिर्फ vivek agnihotri ही नहीं, anupam kher ने भी इस फिल्म को लेकर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की। उन्हें ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि इस फिल्म को लेकर इस तरीके की टिप्पणी जो है की गई है। anupam kher को ये बात The Kashmir Files को लेकर उन्हें जो है बिल्कुल रास नहीं आई। उन्होंने जो है से लेकर छोटा सा वीडियो क्लिप साझा किया। उन्होंने लिखा, Kashmir Files का सच कुछ लोगों के गले में एक कांटे की तरह अटक गया है। वो ना उसे निगल पा रहे हैं ना उगल पा रहे हैं। इस सच को झूठा साबित करने के लिए उनकी आत्मा जो मर चुकी है बुरी तरह से छटपटा रही है। पर हमारी यह फिल्म अब तक एक आंदोलन है, फिल्म नहीं। तुच्छ टूलकिट गैंग वाले लाख कोशिश करते रहे। तो ये आप देखिए साफ तौर पर ये जो बयान था Nadav Lapid का, इससे काफ़ी ज़्यादा लोगों में आक्रोश देखने के लिए मिल रहा है। Naor Gilon ने भी इसे लेकर कहा कि आपको शर्म आनी चाहिए अगर आप इस तरीके की बयानबाजी अगर आप करते हैं। यही नहीं, जूरी हेड के रिमार्क Kashmir Files को लेकर उन्होंने कहा कि एक अगर हॉलोकास्ट सही हो सकता है तो फिर कश्मीरी पंडितों के साथ जो हुआ वो भी सही है। लेकिन ये लग रहा है कि पूरी तरीके से प्री प्लान किया गया है और ये टूलकिट गैंग जब से एक्टिव हुई है उसके बाद से उनका ये प्रतिक्रिया देखने के लिए मिली। anupam kher ने ये बयान दिया। साथ ही हमने आपको बताया vivek agnihotri. अब आपको बता दें कि सिर्फ यही नहीं, अब इस पूरे मामले में Congress के बाद अब महाराष्ट्र के उद्धव गुट के कद्दावर नेता संजय राउत का भी नाम शामिल हो गया है, जिन्होंने नादाव जो है Nadav Lapid की तरह जो है आते दिखे। दरअसल उन्होंने कहा कि यदि The Kashmir Files के बारे में ये सच है, इसमें एक ढाल द्वारा दूसरे दल के विरुद्ध दुष्प्रचार किया जा रहा था। यह फिल्म के द्वारा एक पार्टी और सरकार अपने प्रचार में व्यस्त थी, लेकिन इस फिल्म के बाद कश्मीर में अब ज्यादा हत्याएं हुई। यहाँ अनेकों कश्मीरी पंडित और सुरक्षाकर्मी मारे गए। यानी संजय राउत का ये बयान है कि फिल्म में जो हत्या दिखाई गई, जो जिस तरीके से दिखाया गया कितने लोग मारे गए, संजय राउत का मानना है कि फिल्म में जो दिखाया गया वो गलत है, बल्कि फिल्म बनाने के बाद ज्यादा हत्याएं हुई है। ये संजय राउत का बयान है, ये संजय राउत का मानना है। और इसी के बाद सिर्फ यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि The Kashmir Files वाले तब कहाँ थे जब कश्मीरी पंडितों के बच्चे भी आंदोलन कर रहे थे, तब कोई आगे नहीं आया, ना ही तब उसे लेकर फिल्म निर्माताओं द्वारा Kashmir Files 210 की कोई जो 2.0 की कोई योजना थी, आप उसे भी बनाओ। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस फिल्म को लेकर एक बार फिर जो है विवाद देखने के लिए मिल रहा है। बता दें आपको कि international film festival of India की हेड जूरी और इजरायली फिल्म मेकर जो है Nadav Lapid ने इसे अश्लील और प्रोपेगेंडा फिल्म बताया था। वह इस फिल्म इस बात पर anupam kher ने पलटवार करते हुए लैपिड के बयान को शर्मनाक बताया था। इधर इजराइल एम्बेसी ने फिल्म मेकर Nadav Lapid की इस टिप्पणी की कड़ी आलोचना करते हुए भारत में इजराइल के राजदूत Naor Gilon ने माफी मांगते हुए भी ट्वीट किया था। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि ये मामला जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है और ऐसे भी कुछ लोग हैं जो अभी भी इसे लेकर आप कह सकते हैं कि कंट्रोवर्शियल रिमार्क कर रहे हैं। एक ऐसा सच जिसे सामने रखने की हिम्मत की गई, एक ऐसा सच जिसे जो है दुनिया को बताया गया, एक ऐसा सच जिसे लोगों ने देखा, जाना, समझा, कनेक्ट किया, उस सच को झुठलाने के लिए अभी भी निरंतर प्रयास जो है किए जा रहे हैं। स्वरा भास्कर जो है, जो कि हमेशा अपने आप कह सकते हैं कि उन्हें कोई, उनके पास आज के वक्त में कोई काम नहीं है, उन्हें फिल्में नहीं मिल रही है, Politics में घुसने का प्रयास कर रही हैं और इस तरीके से बहुत ही निचले निम्न स्तर की टिप्पणी वो करती रहती हैं। उन्होंने vulgar propaganda movie Kashmir Files पर जो IFFI की जो टिप्पणी थी जूरी की, उसको उन्होंने कोट करते हुए लिखा कि अब पूरी दुनिया को ये बात सब पता चल गई है, ये प्रिटी क्लियर है पूरी दुनिया के लिए। अब इसे ही लेकर लोगों ने उन्हें स्क्रीनशॉट उनके कमेंट सेक्शन में साझा किया। उन्होंने बताया कि किस तरीके से India के अंदर जो एम्बेसडर है इनके, जिन्होंने उनके माफ़ी भी मांगी है, जिस तरीके से उनके बयान दिए गए हैं। उन्होंने फिर जो है कुछ लोगों ने कहा कि ये भी अब लोग समझ गए हैं कि आपकी सोच क्या है, आप किस तरीके की बयानबाजी करती हैं। फिर उन्होंने कहा कि कुछ लोगों ने लिखा इसी तरीके की टिप्पणी करने की आपको पैसे मिलते हैं, इस तरीके की आप बातें करने का आपको सैलरी मिलती है। तो ये सारी चीज़ें जो है देखने के लिए मिली है। तो यहाँ तक कि आपको बता दें कि लोग मतलब इतना इनसेंसिटिव एक रिमार्क को लेकर लगातार जो है ट्वीट करके सारी चीज़ें वीडियो साझा कर रहे हैं, बता रहे हैं कैसे आप एक सच को अपने अंदर नहीं रख पा रहे, कैसे एक सच को आप मानने के लिए तैयार ही नहीं है, कैसे एक सच को आप झुठला रहे हैं, लगातार निरंतर उस सच पर चोट कर रहे हैं, प्रहार कर रहे हैं ताकि उस सच को झुठलाया जा सके। लेकिन सच टस से मस नहीं होता है और प्रत्यक्ष प्रमाण की जरूरत नहीं होती है। एक फिल्म जिसने कश्मीरी पंडितों के उस दर्द को लोगों से साझा किया जिससे आज तक दिखाने की किसी ने न कभी हिम्मत की, न उसे बताने का जो एक साहस जो होता है, एक बड़े पर्दे पर इसे लेकर आने के लिए जो पूरी मेहनत चाहिए किसी ने दिखाई, और जब इसे किया गया तो आज इसे वल्गर प्रोपागेंडा से फिल्म बताते हैं। राउत को लेकर लोग जो कमेंट सेक्शन कर रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं कि आपको शर्म नहीं आती है कि आप बाला साहब ठाकरे के अपने आप को शिवसैनिक बताते हैं। बाला साहब ठाकरे से अगर आपने पूछा होता तो आपको पता चला होता कि उन्होंने कश्मीरी पंडितों को अपने यहाँ शरण दी थी, उन्हें अपने कंधे जो पर जो है सिर रखने का मौका दिया था। इस वजह से नहीं क्योंकि वहां पर डर का माहौल था, इस वजह से कि कश्मीर के अंदर जो हो रहा था वो सोच से परे था। और यही कारण है कि आज के वक्त में जिस तरीके की सेंसिटिव और इनसेंसिटिव इस पर टिप्पणी आ रही है, इस पर एक बार फिर से The Kashmir Files चर्चा में बना हुआ है और एक बार फिर से इस पर लगातार बयानबाजी जो है वो देखने के लिए मिल रही है। ऐसे में हमने आपको जो है पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से IFFI के जो जूरी है उनके बयान की कश्मीर फाइल एक प्रोपागेंडा वाली फिल्म है, वल्गर फिल्म है, इस पर उन्होंने जो है प्रतिक्रिया जो दी थी उस पर अब लोगों की प्रतिक्रिया आ रही है। anupam kher, vivek agnihotri, स्वरा भास्कर और अब संजय राउत ने भी इस पर प्रतिक्रिया दी है और क्या कुछ कहा इससे भी हमने आपको बड़े जो है अवगत कराया है। और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर साझा करें।